दोस्तों बहुत सारे बंदे कमेंट कर रहे हैं कि कैसे पैचान है कि फॉन के अंदर एमोलेड डिस्प्ले लगी हुई या फिर आईबियस लगी हुई है माली यह देखें मैं आपको एक मिसाल के तोर्ब में बताता हूं कि संका M31 है इसमें एमोलेड डिस्प्ले लगके आती क कलर फेट होंगे कलर वो नहीं आएगी तो म्हों सारे बंदे क्या करते हैं कि आप अलगा के दिस्प्ले में यहां कि इसको चैक करने का तरीका देखे क्या होता आप अपने जब से फॉन खरीद है ना तो उसके फॉन को थोड़ी देर के लिए रन करके देखिए आप पास से दस मिनट या तो कैमरा ओन करके छोड़ दीजिए या फिर डिस्प्ले मतलब आपकी ओन रहने चाहिए फुल ब्रेटनेस कर दीजिए उसकी फुल ब्रेटनेस करने के बाद उसमें से या तो कोई वीडियू से ला दीजिए या फिर उसमें कोई ड्रेटनेस इसके फिर कर देखना अगर विडियो को यहाँ पर देखेगा कि यहाँ पर अगर गरम होता हो तो वह उस फोन में LCD लगी हुई है एमोलेड नहीं लगी क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले जो होती है उसमें यहाँ पर LED नहीं लगी होती है वो छोटी-छोटी जो लाइट लगी होती है मैं आपको दिखाता हूं कौन के है अब यह देखे यह LED लगी होती है LCD में ठीक है नीचे की तरफ Online यह यह जब जलते है न इनकी रोस नी जब होती है तो यह दो करण होंगे तो यह पे आपको पता चलिक खीर होती है इससे आप समझेगे यह इसमें एल्सीड लगी हुई है फिर आपको चाये दूसरा वंदर कितना है नहीं है इसके घ्रळमेर टेक्ट करते हैं और के एंदर तो पूरे में होती है इसके बेकटव में पैनल में पूरे में होती है यहां से गरम नहीं होगी आपकी अगर आप फुल ब्राइट निस कर देंगे तो उसके कलर भी बाई सब प्यारे आते हैं जो किसी कलर को सामने रखके देगे लाल होगा पूरे लाल दिखाई देगे तो किलर कड़ और उसकी शाइनिंग आती है कलर जितना अच्छा आप देख उससे ज्यादी चमकतार आएगी उसमें और यह गरम होने का सिस्टम मैंने आपको बता दिया इस पर ध्यान रखना दूस्तों ठीक है जैसे अगर यह गरम होने लगे तो आप समझेए उसमें LCD या फिर IPS डिस्पेल लगी हुई है आप उसको बता दिए लेने लेने से पहले क भाई इसमें आपने डिस्पेले चेंज करा रखिए चोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं और आपको जो कुछ पूछना हो आप कमेंट करके उससे पूछेगा और चैनल पे नए मेमान है तो आप सब्सक्राइक लिजीएगा लाइक कर शेयर कीजिएगा ताकि लोगों भी इसके बारे में पता चले मैं मिलता हूँ आप से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंग और जय भारत